Welcome friends, welcome to the trend trading calculator. और इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि Trend Trading Calculator को यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इतना अच्छा रिस्पांस दिया है। और टीचर्स डे की जो स्कीम आपके लिए लॉन्च की गई है, पूरे एक हफ्ते का फ्री ट्रायल, प्लीज़ उसको मिस ना करें क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक हफ्ते बाद उस स्कीम को लॉक कर दिया जाएगा। जिस भी इंसान ने, जिस भी ट्रेडर ने, इन्वेस्टर ने, या पोजिशनल ट्रेडर हैं, आप इंट्राडे ट्रेडर हैं, स्विंग ट्रेडर हैं, तो ये टूल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इसलिए हमने इसका फ्री ट्रायल एक हफ्ते के लिए रखा है। लास्ट डे पे इसको क्लोज कर दिया जाएगा। और ये टूल को इस्तेमाल कैसे करना है इस वीडियो में हम ज़रूर देखेंगे। देखिए, ये सामने आपके स्क्रीन रहेगी। जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है, लॉगिन कर लिया है, अगर जिन्होंने लॉगिन नहीं किया है, अभी तक साइन अप नहीं किया है, तो इससे पुरानी वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और आई बटन में आपको दिख रहा होगा। आप उस पर क्लिक कीजिए, पहले वो वीडियो देख के आइए, उसके बाद इस वीडियो पर आइएगा। और प्लीज़ इस वीडियो को स्किप ना कीजिए क्योंकि इसमें पूरा डिटेल्ड आपको एनालिसिस मिल जाएगा कि इस कैलकुलेटर का इस्तेमाल कैसे करना है, because this is the most important tool you would have ever seen. दोस्तों, यहाँ पे दो आपको मेन्यू ऑप्शंस दिखाई दे रही होंगी। एक में आप अपना नंबर खुद डाल सकते हैं जिसमें लिखा है एंटर स्टॉक वैल्यू, यहाँ पे लिखा है for future options, international shares, commodities, forex, crypto currencies, कुछ भी हो उसमें आपको उसका लास्ट प्राइस एंटर करना है, या आपका कोई प्राइस जहां से आपको कंफर्म करना है कि आपका स्टॉक यहां से और ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, या आपका स्टॉक ब्रेकआउट या ब्रेक ब्रेकडाउन लेवल पे तो नहीं है, कहीं आपका स्टॉक ऐसे प्राइस के नज़दीक में तो नहीं आ गया है कि यहां से वो और फर्दर गिर सकता है या और आगे उछाल की संभावनाएं हैं, या कभी-कभी आपका स्टॉक ऐसे लेवल पे होगा जहां से इमीडिएटली आपको ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। दोस्तों, यहाँ पे आप स्टॉक की वैल्यू डाल सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन ये रहेगा, ये ड्रॉप डाउन मेन्यू, यहाँ पे अपने शेयर को आप चूज कर सकते हैं। कोई भी आप शेयर चूज करेंगे, जैसे यहाँ रेडिंगटन आपने चूज किया, आप सिर्फ ग्लो गो पे क्लिक करेंगे और आपके सामने उसका प्राइस आ जाएगा। ये देखिए, ये वैगन व्हील जो आपको दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा सा आपके लिए मैं इसको बड़ा कर देता हूँ और यहाँ से, ताकि आपको और अच्छे से विजिबिलिटी क्लियर हो। I hope ये बहुत अच्छे से दिख रहा होगा आपको। चलिए ठीक है, यहाँ से आपको अपना शेयर चूज करना है। कोई भी आप शेयर चूज करेंगे, उसको गो पे क्लिक करेंगे, ये वैगन व्हील आपकी रोटेट करेगी, काम करेगी। देखिए यहाँ पे क्या होगा, दो तरह की वैगन व्हील है, एक रेड कलर की और एक ग्रीन कलर की। ग्रीन कलर और रेड कलर में दोनों पे एक सेल एट और बाय एट का लेवल दिया हुआ है, या फिर इसको आप यहाँ रेफर कर सकते हैं। नीचे में जो ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, buy above with a stop loss of 110. I mean, for example, those who want to buy Redington for intraday, this is for the intraday levels. Buy above 114.33, strictly buy above this level only. And when you're buying above this level, you have to keep a stop loss, which is 110.79. And in case your stock goes on the downside, अगर downside trigger हो जाता है, स्टॉक गिरने लगता है, आपकी एनालिसिस कहती है स्टॉक गिर रहा है, तो आपके दिमाग में आएगा कहाँ तक गिर सकता है। देखिए, आपकी आप चार्ट देखते हैं, प्राइस एक्शन करते हैं, आपको ये तो समझ में आया था कि ये कैंडल रेड बन गई है, ये कैंडल ग्रीन बन गई है, ये डॉजी है, या ये हैमर है, या स्पिनिंग टॉप है, या आपके किसी मूविंग एवरेज को उसने ब्रेक किया है, या आपके किसी ट्रेंड लाइन के इंपॉर्टेंट लेवल को उसने ब्रेक किया है ऊपर या नीचे की तरफ में। अब आपके दिमाग में सवाल ये रहता है, स्टॉक में आप एंटर तो कर जाते हैं पर आप प्रॉफिट नहीं कर पाते क्योंकि आपको टारगेट्स नहीं पता होते हैं। ये कैलकुलेटर आपको आपके टारगेट्स मीट आउट करने में बहुत जबरदस्त हेल्प करने वाला है। कैसे?
समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल रेडिंगटन अगर हमें लगता है 114 से ऊपर में बाय करना है तो एक स्टॉप लॉस आपको लेना ही पड़ेगा, इंट्राडे वालों को स्टॉप लॉस लेना ही है। और 110.79 के बाद अगर वो स्टॉक नीचे की तरफ गिरता है तो आपको सेल की तरफ ट्रिगर लेना है, फिर आपको लॉस बुक करना है, सेल में बैठ जाना है, स्टॉप लॉस फिर बाय अबव का लेवल रहेगा। बेसिकली, बेसिकली आप देखिए ये क्रॉस है, ये लेवल क्रॉस है, मतलब सेल बिलो करेंगे तो बाय अबव का लेवल उसका एक स्टॉप लॉस बन जाएगा, जब सेल बिलो करेंगे तो बाय अबव का लेवल उसका स्टॉप लॉस बन जाएगा। ऐसा क्यों है दोस्तों? अब आप कहेंगे यार ये क्या बात हुई, दोनों तरफ काम करेंगे। जी हाँ, अगर आप ट्रेडर हैं, जो ट्रेडर होते हैं असली professional trader, हर अपॉर्चुनिटी, हर स्विंग, हर मूवमेंट को कैप्चर करते हैं, वो ट्रेड के साथ बने रहते हैं। That is why I call this calculator trend trading calculator. Trend is your only friend. जो ट्रेंड के साथ रहेगा वही इंट्राडे कर सकता है। अगर आपके पास ट्रेंड के साथ रहने का टाइम नहीं है दोस्तों, अगर आप कोई अलादीन का चिराग घिसना चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल भी ना घिसें। Intraday trading आपके लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है। जिन लोगों के पास टाइम नहीं है वो भी intraday trading बिल्कुल ना करें, वो swing trading कर सकते हैं। swing trading जो करना चाहते हैं, साइड में देखिए टारगेट्स आपके सामने लिखे हैं। अब यहाँ पे रेडिंगटन का जो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का लेवल है 121 का है। चलिए एक बार चार्ट के पास चलते हैं। चार्ट हमें क्या बोलता है, यहाँ पे रेडिंगटन को अगर हम देखने की कोशिश करें तो रेडिंगटन अभी कहाँ चल रहा है, पहले उसको सिंपल प्राइस देखना है, बहुत सिंपल तरीके से देखना है। ये लास्ट कैंडल है, लास्ट डे कैंडल है, एक सौ बारह रुपये पचपन पैसे की क्लोजिंग है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ जब कर्सर मूव कर रहा हूँ प्राइस आ रहे हैं, और यहाँ पे इस कैंडल के ऊपर जब अपना कर्सर लेके आते हैं तो सी मींस क्लोजिंग, ओपन रहा 111.85, हाई लगाया 114.65 और क्लोजिंग रही 112.55। तो क्लोजिंग को अगर पकड़ने की कोशिश करें, क्योंकि हम एंड ऑफ द डे पे एनालिसिस कर रहे हैं, कल क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, कोई भी एनालिसिस कीजिए आप, कोई भी चार्ट पैटर्न लगाइए, कुछ भी इंडिकेटर लगाइए, बट प्राइस अपने आप में सब कुछ बोलेगा। ठीक है, प्राइस क्या बोलेगा देखते हैं। एक सौ बारह रुपये पचपन पैसे को अगर पकड़ने की कोशिश करें, अब यहाँ पे आपका प्राइस कहाँ है, this is between 114 and 110, तो it is a no trading zone. आपको यहाँ पे काम करना ही नहीं है, क्योंकि ना तो वो एक सौ चार को चौदह से ऊपर जा रहा है, ना वो 110 से नीचे आ रहा है। 110 से नीचे गिरने लगे तो 114 का 114 का स्टॉप लॉस लीजिएगा, सेल ट्रिगर कीजिएगा। फॉर टारगेट्स, अब टारगेट्स क्या है, इंट्राडे कर रहे हैं तो यहाँ पे इन व्हील्स को आपको फॉलो करना है। व्हील्स क्या कहते हैं, 110.79, 110.79 से नीचे फर्स्ट टारगेट क्या रहेगा। ये बहुत ही छोटे टारगेट्स हैं दोस्तों, जो बिल्कुल जिनकी दिल की धड़कन छोटी है, छोटा सा टारगेट लें और बाहर हो जाएं। जिनकी दिल की धड़कन थोड़ी स्ट्रांग है, they can easily wait for T three in intraday. जब सेल एट द रेट करेंगे तो T three would be the first target. जो कंजर्वेटिव लोग हैं टी वन टी टू पे निकल सकते हैं, आपकी मर्जी है, छोटा सा प्रॉफिट बुक कीजिए, बाहर हो जाइए। बट फर्स्ट टारगेट, मेरा दिल बड़ा है, मेरी दिल की धड़कन थोड़ी सी स्ट्रांग हो चुकी है, तो मुझे लगता है मैं टी थ्री की वेट तो जरूर करूंगा ही करूंगा, और टी थ्री पे तो एक बार मिनिमम 80% क्वांटिटी बुक कर लूंगा। वो क्यों कर लूंगा, क्योंकि पूरी पूरी संभावना है, नाइनटी नाइनटी परसेंट चांसेस हैं कि टी थ्री से ऊपर स्टॉक इंट्राडे में नहीं जाएगा। अगर टी थ्री से ऊपर इंट्राडे में जा रहा है, उसने क्रॉस कर लिया है और वहां पे सस्टेन कर रहा है 5 10 15 20 मिनट के लिए, जिस भी टाइम फ्रेम में आप इस्तेमाल करते हैं, कम से कम 10-15 मिनट वॉच कीजिए, और वॉल्यूम्स कर रहा है वहाँ पे। तो आप टी थ्री से नीचे जो टी टू था हंड्रेड एंड सेवन को आप स्टॉप लॉस लगाएंगे और इसको अपने प्रॉफिट को ट्रेल करने लगेंगे टी सिक्स के लिए। फिर टी फोर टी फाइव पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या फिर आप टी सिक्स के लिए अल्टीमेटली आप बुक करेंगे। और टी सिक्स से नीचे अगर क्लोज हो रहा है तो हम टी नाइन की बात करेंगे नाइन्टी टू की, नहीं तो टी सिक्स से वापस घूम के टी थ्री तक आ जाएगा। तो टी थ्री पे अगर सेल कर, टी सिक्स पे सेल करना चाहते हैं तो टी सेवन का स्टॉप लॉस कीजिएगा, टी सिक्स से नीचे शॉर्ट कीजिएगा, टी थ्री पे प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाइएगा। जो पोजिशनल काम करेंगे हंड्रेड ट्वेंटी वन से ऊपर ही ब्रेकआउट होगा दोस्तों। अभी कहाँ चल रहा है? एक सौ बारह रुपए के आसपास में। तो हंड्रेड ट्वेंटी वन जब टूटा था, चार्ट को देखते हैं हंड्रेड ट्वेंटी वन कहाँ टूटा दोस्तों। आपको बहुत इंटरेस्टिंग कैलकुलेटर है, ये देखिए ये लेवल है हंड्रेड ट्वेंटी वन के आसपास में। ये कैंडल थी, थोड़ा सा बड़ा करते हैं, पॉप आउट करते हैं ताकि और अच्छे से समझ में आए। इसकी क्लैरिटी समझना बहुत ज़रूरी है कि हम कैसे या बिना टूल्स के हम काम नहीं कर सकते। दोस्तों ये जो कैंडल थी, इस कैंडल ने हाई बनाया हंड्रेड फोर्टीन का, कल की जो कैंडल थी, ठीक है। इसके पिछला जो हाई था हंड्रेड फिफ्टीन का था, उससे पिछला जो हाई था हंड्रेड सिक्सटीन का था, देखिए। और ये जो ब्रेकडाउन जो आया हुआ है यहाँ पे, हाल फिलहाल का जो ब्रेकडाउन है ये है, ये हंड्रेड थर्टी का ब्रेकडाउन है। तो हंड्रेड थर्टी की एक विक है और ऑलमोस्ट मोटा मोटा अगर हम इस एरिया को देख लें, ये एक रेजिस्टेंस जोन आप देख सकते हैं हंड्रेड ट्वेंटी टू, हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का रेजिस्टेंस जोन है, जो इसने जो पहले सपोर्ट था और ये सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन में कन्वर्ट हो गया, जिसको तोड़ते ही वो नीचे की तरफ चल पड़ा। ये बहुत क्लियर है दोस्तों, यही हमारा ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट का लेवल था हंड्रेड ट्वेंटी वन से नीचे हंड्रेड टेन उसका पहला टारगेट था जो आ चुका है, जिसका लो क्या है दोस्तों हम देख लेते हैं आपके सामने। ये अभी तक का जो लो है हंड्रेड सिक्स का लो बना चुका है शेयर, और हंड्रेड सिक्स के बाद हमारा हंड्रेड का टारगेट था और उसके बाद ये सेकंड टारगेट की हम वेट कर रहे हैं दोस्तों। हंड्रेड आप ये देख लीजिएगा कि जो सेकंड टारगेट है, सेकंड टारगेट से आपके स्टॉक के रिवर्सल की पूरी पूरी संभावनाएं होंगी। तो कोशिश कीजिएगा जब आप ब्रेकडाउन से नीचे चल रहे हैं, या तो अपने प्रॉफिट को ट्रेल कीजिए, स्टॉप लॉस लगाइए, यहाँ पे हंड्रेड थर्टी टू का स्टॉप लॉस लगाइए, चलने दीजिए, चलने दीजिए। अब हंड्रेड टेन आ गया, हंड्रेड टेन आ गया तो स्टॉप लॉस को हंड्रेड ट्वेंटी वन कर दीजिए, कर दीजिए, चलने दीजिए। हंड्रेड आ गया तो अपने स्टॉप लॉस को हंड्रेड टेन कर दीजिए, चलने दीजिए। यही एक तरीका है। जो सक्सेसफुल पोजिशनल ट्रेडर होते हैं, स्विंग ट्रेडर्स होते हैं, वो अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करते हुए चलते हैं। आप ट्रेल करते चलिए और अपने प्रॉफिट्स को एंजॉय करते देखिए। देखिए सेल में क्या बोलता है, जब टी थ्री से ऊपर सस्टेन करेगा टी सिक्स नाइनटी एट के आसपास जा सकता है, जो टारगेट टू है। मैंने आपको क्या कहा, टी सिक्स से रिवर्सल के चांसेस आ सकते हैं इंट्राडे के लिए। और ये अगर मान लीजिए इससे भी नीचे चल पड़ता है तो टी नाइन आ जाएगा नाइनटी टू के आसपास में, मतलब टारगेट थ्री भी पूरा अचीव हो सकता है। ये एक साइकिल पूरी हो जाएगी दोस्तों। अब जब आपका एक दिन में मैक्सिमम टी नाइन तक ही गिरेगा स्टॉक या टी नाइन तक ही स्टॉक बढ़ेगा, उसके ऊपर नहीं बढ़ेगा। Ninety eight, ninety nine percent stock इससे ऊपर नहीं जाएगा। मोर देन नाइन्टी परसेंट चांसेस है टी थ्री से रिवर्सल देगा, जिसमें मूवमेंट कम होगी, हाईली वोलेटाइल स्टॉक होगा, टी सिक्स को हिट करेगा, वापस टी थ्री पे आगे रुके, क्लोज करेगा और बहुत ही ज़्यादा सुपर वोलेटाइल स्टॉक होगा तो टी नाइन तक जाके प्रॉफिट बुक कीजिएगा और वापस टी सिक्स के आसपास या टी फाइव के आसपास जाके वो क्लोजिंग ज़रूर देगा। अगर देखिए हम इसको अगर आपको निफ्टी या बैंक निफ्टी करनी है, अब यहाँ निफ्टी देख लेते हैं, आप किसी भी स्टॉक को कर सकते हैं, इसमें रेडिंगटन या निफ्टी से कोई मतलब नहीं है, ये एक सिर्फ अंडरलाइन का नाम है, उसका एक प्राइस है, हमें सिर्फ प्राइस ही लेना देना है। अब की आपकी जो क्लोजिंग निफ्टी की है 11,375 की है, 11,375। अब निफ्टी यहाँ नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि निफ्टी का फ्यूचर है, हर बार चेंज होता रहता है, तो हमने यहाँ पे आपको, आपको इसका मैनुअल प्राइस डालना होगा। और जैसे ही हम गो पे क्लिक करते हैं, देखिए सेल बिलो 357, अनफॉर्चुनेटली जो निफ्टी है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ वो 228 के आसपास सिंगापुर निफ्टी लगा चुकी है। और लाइव सेशंस जिन्होंने सुने होंगे इतने दिनों से मैं कह रहा था ग्यारह हज़ार चार सौ उनचास से बाजार गिरेगा। एक्सट्रीमली जो हाईली बुलिश जोन होगा 664 का पहले ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का लेवल था, लाइव सेशंस में आप जाके देख सकते हैं। इसके नीचे में 556, 449, उसके बाद 342 एंड 228, 236। तो 228 तो सिंगापुर में लग गया है। अब नेक्स्ट लेवल 101.30 का है। कैसे है, बहुत इंटरेस्टिंग है, चलिए चलिए देखिए। अगर हम इसको डेली चार्ट पे देखने की कोशिश करें, इस वीडियो में आपको एनालिसिस भी सिखा रहा हूं दोस्तों, ये सिर्फ कैलकुलेटर को यूज़ करना ही नहीं सिखा रहा हूं, क्योंकि जब तक आप अपने टूल को अच्छे से इस्तेमाल नहीं करेंगे आपको मज़ा नहीं आएगा। ये फ्यूचर की चार सितंबर का फ्यूचर है तो अभी छः ही दिन हुए, हम इसको स्पॉट के चार्ट को देख लेते हैं तो आपको मेजर सपोर्ट समझ में आ जाएंगे कि मेजर सपोर्ट क्या है। दोस्तों मैंने आपके लिए ये सपोर्ट्स मार्क करके रखे हैं, शायद इसको तो समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे, थोड़ा छोटा कर लेते हैं और इसको डेली चार्ट पे ले आते हैं। डेली चार्ट के ऊपर में दोस्तों ये मार्क करके रखें दोस्तों 100 एंड देखिए 11,333 के आसपास की जो क्लोजिंग है ये बहुत क्रूशियल क्लोजिंग है। क्यों है ये 11,333, 344, 332, ये टारगेट वन अचीव हो चुका है। 449 से नीचे है तो मेरा स्टॉप लॉस 449 रहेगा। मैं इसको कैरी कर रहा हूं मेरी पोजीशंस को, अभी मैं पोजीशंस कैरी कर रहा हूं 236 के लिए, जो मेरा मॉर्निंग में खुलते ही अचीव हो जाएगा। अब 236 के नीचे 130 रिवर्सल पॉइंट आएगा। निफ्टी अगर वापस रिवर्स करेगी तो यहां से रिवर्स करेगी और करनी ही चाहिए। क्यों करेगी उसके लिए देख लेते हैं वजह क्या है कि हमारा जो फिर नेक्स्ट जोन है, नेक्स्ट जो जोन है that is hundred and one twenty के आसपास में। देखिए 100 एंड 120 के आसपास में है एंड कैलकुलेटर सेज 130, 10 पॉइंट का हम एरर ले सकते हैं या वेरिएशन ले सकते हैं या स्टैंडर्ड वेरिएशन हम ले सकते हैं, डिविएशन ले सकते हैं अगर आप इसको जैसे मर्जी समझना चाहें। तो यहाँ पे हम इस 10 पॉइंट के एरर को लेके चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं, कोई निफ्टी है, इतनी बड़ी निफ्टी 5-10 पॉइंट का एरर दे सकती है। 11,130 के आसपास का इसका रिवर्सल होगा, जो मेजर एक जो टेम्परेरी सपोर्ट रहेगा यहाँ से, क्योंकि अगर ये सपोर्ट मीट आउट नहीं होता है तो फिर निफ्टी 10,600। अगर आप वी शेप रिकवरी का लेवल वीडियो देखा था आपने, जहां से ये बाजार लोगों के शॉर्ट को ट्रैप करके भागा था, ये वही लेवल है। वापस निफ्टी 10,670 680 के आसपास आएगी, वहां आपसे एक मूव देखने को मिलेगी और वो अगर मूव टूटता है तो फिर निफ्टी 10,000 के लेवल को आसानी से टच करेगी, चाहे वो कोरोना की वजह से हो, चाहे वो किसी भी न्यूज़ की वजह से हो दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा जो इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल है 11,333, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे खड़ी निफ्टी और यहाँ से एक रिवर्सल निफ्टी को देना ही चाहिए। अगर उसको देना है, अगर बाजार में वापस एक चाल आनी है तो 11,130 से ऊपर रिवर्सल देगा ही देगा, नहीं तो वापस निफ्टी को नीचे 10,600 तक आने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे यूज करना है। समराइज कर देता हूं, स्टॉक चूज करना है तो यहाँ पे प्राइस मत डालिएगा, यहाँ से ड्रॉप डाउन से अपने शेयर को चूज कीजिए। आपको खाली रिलायंस करना है और आपका रिलायंस आपका स्टॉक आ जाएगा। आप उसको गो क्लिक करेंगे, आपके चार्ट्स आ जाएंगे। ये लेफ्ट साइड में हम इंट्राडे करेंगे, buy above and sell below, sell below and buy above. याद रखिएगा द गोल्डन रूल, जो इंट्राडे ट्रेडर्स हैं प्लीज अपने आप को पहचानिए। इंट्राडे ट्रेडर का मतलब है वो पूरे दिन किसी अपॉर्चुनिटी को नहीं छोड़ता। ऐसा कभी नहीं होता कि आपने एक ट्रेड लिया, लॉस लगा और भाग गए। अगर आप ऐसा करने वाले हैं फिर तो आप ट्रेडर हैं ही नहीं, आपको Trading करने का कोई लॉजिक लगता ही नहीं मेरे हिसाब से। आपको कभी कभी जिंदगी में किसी को, आपको क्या मुझे भी प्रॉफिट नहीं आएगा अगर मैं एक ट्रेड में घुसा उसी में मुझे लॉस लगा बाहर आ गया। बाजार का मतलब है लकीर के फकीर होना, बाजार के पीछे पड़ना पड़ता है बॉस। आपको बाजार के पीछे पड़ना है। जितनी बार आपको ट्रिगर मिलता है, बाजार इतना वोलेटाइल है कि आपको दोनों तरफ की ट्रिगर देगा, बिल्कुल देगा। अगर आपको दोनों तरफ के ट्रिगर मिल रहे हैं, आई कैन बेट यू, अगर दिन में आपको 5 ट्रेड मिल रहे हैं, 10 ट्रेड मिल रहे हैं और आप हर ट्रेड को बिल्कुल लेवल के हिसाब से ट्रेड करेंगे तो आप एंड ऑफ द डे पैसा लेके ही उठेंगे, पैसा जाएगा नहीं बिल्कुल भी। आई होप दोस्तों कैलकुलेटर को समझ में आ गया हो कैसे यूज करना है। और अगर भी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, साइन अप नहीं किया है, तो जाइए हमारी वेबसाइट VipulKaushikk डॉट कॉम पे, और मैं फिर से आपको एक समरी दे देता हूँ हल्की सी। Vipul Kaushik डॉट कॉम पे आप जाएंगे और यहाँ से आपको ये मेरा कैलकुलेटर लॉगिन है, मैंने आउट कर दिया। पहले आप साइन अप करेंगे, साइन अप करेंगे, पूरा फॉर्म भरेंगे, पूरी डिटेल्स भरिए, साइन अप पे क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारे नंबर seven eight two seven two eight six one seven four पे मैसेज कर दीजिए कि आपने साइन अप कर लिया है और आपकी ये ईमेल आईडी है और ये मोबाइल नंबर है और ये आपका नाम है। नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, तीन चीज़ें में भेज दीजिए। आपका calculator with in twenty four hours active हो जाएगा। एंजॉय कीजिए, 7 दिन का, अ, समय मिला है आपको इसको यूज़ करने का। The most powerful trend trading calculator. Thank you so much.